සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩත්ථාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
SAMAN SANGH we the people का कंसेप्ट इतना सरल और इतना आसान है, इससे ज्यादा आसान दुनिया में कोई कंसेप्ट नहीं है और ये दुनिया की हर चीज में चलता है। आज मैं जो आपको यहां बता रहा हूं वो दरअसल हमारा बेसिक कंसेप्ट है। बेसिक मतलब सबसे आसान, सबसे पहला और सबसे जरूरी। जब कोई कंसेप्ट बताया जाता है, जब कोई बात बताई जाती है, तो सबसे पहले उसके उद्देश्य और ऑब्जेक्ट के लिए होता है कि हम ये बता क्यों रहे हैं या ये काम हम क्यों कर रहे हैं। इस पूरे कंसेप्ट में जितने भी महापुरुषों ने बताया या जो हमारे घर में साधारण लोग बताते हैं या हम बातचीत कर रहे हैं, इसमें एक समस्या है हमारे साथ में। हमें दुख है, कष्ट है, परेशानी है, हम ट्रबल में हैं, हमारे साथ समस्या है। वो समस्या क्या है, दुख क्या है? जो पूरी दुनिया में एक मानव के अधिकार होते हैं, जिनको ह्यूमन राइट बोलते हैं, या जो मनुष्य के, आदमी के हक हकूक होते हैं, हक होते हैं, इस पृथ्वी पे पैदा हुए हर आदमी के साथ उसका एक अधिकार जुड़ता है, उसको मानव अधिकार कहते हैं। उस मानव अधिकार में उसके रोजगार का, काम का, जीवन याचिका का, उसकी नौकरी का एक अधिकार होता है, उसके स्वास्थ्य का, उसकी शिक्षा का, उसके खाने पीने का, जितने भी रिसोर्सेस हैं उसका एक अधिकार होता है। एक उसका गरिमा, उसकी इज्जत, एक सम्मान, उसका एक अधिकार होता है। एक उसकी सुरक्षा का अधिकार होता है। ये सारे अधिकार जिस देश में वो रहता है उस देश की जिम्मेदारी है, जिस कंट्री में वो रहता है, जिसका वो सिटीजन है, जिसका वो नागरिक है, उसके नियमों की ये जिम्मेदारी है कि सारे अधिकार उसको मिलने चाहिए। ये उसके बर्थ राइट है, <clears throat> ये ह्यूमन राइट है जो उसके पहले मिलते हैं। ये सारे ह्यूमन राइट बुद्ध ने लिखे और बताए, पूरी दुनिया उनको जानती है, मानती है, अपनाती है।
जब ये सारे के सारे अधिकार, हक, हकूक, राइट नहीं मिलते हैं या इनमें से कुछ कम मिलते हैं या कोई कोई मिलता है, तब मानव को दुख होता है, उसको जीवन यापन में परेशानी होती है। अगर पेट भर खाना हो और इज्जत ना हो तो भी परेशानी होती है। पेट भर खाना हो और इज्जत भी हो और सुरक्षा ना हो तो भी परेशानी होती है। पानी बह रहा है, पीने को पानी ना मिले तो भी परेशानी होती है। कोई कुएं का पानी पिए और कोई कहे गंदे तालाब का पानी पीना पड़ेगा तब भी परेशानी होती है। किसी का बच्चा पढ़े और किसी का बच्चा ना पढ़े तब भी परेशानी होती है। किसी का बच्चा अच्छे स्कूल में पढ़े और किसी का खराब स्कूल में पढ़े तब भी परेशानी होती है, तब भी दुख होता है, तब भी कष्ट होता है। क्योंकि समानता का जो हक है वो उसका बर्थ राइट है, ह्यूमन राइट है। इस ह्यूमन राइट राइट के लिए पूरी दुनिया में, मानव अधिकार के लिए पूरी दुनिया में काम चलता है। ये भारत में हमको क्यों नहीं मिल रहा है, जबकि संविधान में लिखा हुआ है कि सबका राइट बराबर है? तो इसका अगर आप आकलन करेंगे तो इसका आकलन ये पाएंगे कि हम अपने अकलमंद बाप की बेअकल औलाद हैं, हम अपने बोलने वाले बाप की गूंगी औलाद हैं, हम अपने कर्मयोगी बाप की निकम्मी औलाद हैं। हमारा जो अकलमंद बाप है, हमारा जो बोलने वाला बाप है, हमारा जो कर्मयोगी बाप है, वो हम कह सकते हैं कि बुद्ध हैं, वो Ambedkar हैं या जो महापुरुष हैं। और डॉक्टर Ambedkar सबसे लास्ट में आते हैं। उन्होंने तो बाकायदा एक संहिता, नियमों की संहिता जिसको संविधान बोलते हैं, उसमें बाकायदा लिख के भी दिया है। खाली बक्तम बक्तम नहीं है, लिख के गए हैं, पूरे देश ने इसको माना है और पास किया है। जो उन्होंने लिखा, जो उन्होंने वहां बहस करके दो साल के अंदर तैयार, पूरा तैयार किया। और उस हमारे अकलमंद बाप, उस हमारे बोलने वाले बाप, उस हमारे कर्मयोगी बाप का एक जरा सा काम हम नहीं कर पाए कि हम लिखे हुए उन अधिकारों को जो मिल चुके हैं, जो पूरे भारत ने अनुमोदित किए हैं, पास किए हैं, उनको हम ले लें। यानी कि हम हक को लेने के लिए भी निकम्मे और नालायक लोग रहे हैं, अपने बाप की निकम्मी संतान रहे हैं। और ये सारा का सारा जो जिम्मेदारी है हमारी है, कोई बाहर का दुश्मन नहीं है जिसको दुश्मन दुश्मन करके रटाया जाता है, वो इसमें कुछ नहीं कर रहा है। दरअसल हम अपने दुश्मन खुद बने हुए हैं, हम अपने अधिकारों को खुद नहीं लेना चाहते हैं, हम खुद से लड़ना नहीं चाहते हैं, हम खुद से लड़ने में आंख बचा रहे हैं। जितने भी लोग इस पूरे पूरे सिस्टम में हमारी तरफ से लड़ने के लिए बार-बार आते हैं और हमसे कहते हैं कि हम आपका काम कर रहे हैं, हम आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम आपके हक हकूक जो संविधान में उनको लेके आ रहे हैं, दरअसल वो सारे के सारे नाटक मंच के नाटक कलाकार हैं, जोकर हैं सारे, जो हंस के चले जाते हैं और अपना इनाम ले जाते हैं। और हम कभी नहीं पूछते और कभी नहीं सोचते, क्योंकि हमको उनके नाटक में बड़ा मजा आ रहा है।
इसलिए हम निकम्मे लोग हैं। हम इसलिए निकम्मे लोग हैं क्योंकि हम अपने अधिकारों की रक्षा के लिए हमने कुछ लोगों पर भरोसा कर लिया। हमने अपनी संतानों के अधिकारों के लिए कुछ लोगों को चंदा दे के और ये मान लिया कि ये लोग हमारे अधिकार लेके आ जाएंगे। जो लोग खुद अपना कोई काम नहीं कर पाते, जिनका कोई रोजगार नहीं है, जिनको अकल नहीं है, जिनको समझ नहीं है, हमने अपना भविष्य उनके हाथ में दे दिया, उनको अपना नेता मान लिया, उनको सर्टिफिकेट दे दिया कि हम निकम्मे हैं और तुम कम्मे हो, तुम हमारे नेता हो। और हमने कभी ये चेक नहीं किया कि हमारे अकलमंद बाप की जो संपत्ति थी उसको ये कहाँ बेचाए, कहाँ लौटा के चले आए और वो अधिकार जो आने थे वो गए कहाँ। इसलिए हम यहाँ बार बार इकट्ठे हो रहे हैं क्योंकि अब सारा मामला लगभग खत्म हो चुका है और सारा का सारा चीजें जितनी भी हैं वो हाथ से जा चुकी हैं। ये बात बार बार इसलिए बतानी पड़ती है और आप इसको बार बार लोगों को बताइए कि हमारे अधिकार हमारे हाथ में हैं, किसी दुश्मन के हाथ में नहीं है। ये बात कोई हमें बताता नहीं है कि हम अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए सक्षम हैं। जो अधिकार हमें प्राप्त होने हैं उसका सिर्फ एक रास्ता है, इसके अलावा दुनिया में कोई दूसरा रास्ता नहीं है जिससे वो अधिकार मिलेंगे, और वो रास्ता है हम सबको इकट्ठा होना है। और इस इकट्ठे होने के काम में जो सबसे ज्यादा नुकसान कर रहा है और जो हमको इकट्ठा नहीं होने दे रहा है वो कोई बाहरी दुश्मन नहीं है। कोई नहीं आके कह रहा है कि आप इकट्ठे मत होइए। ये जो हमारे निकम्मे लोग हैं ये बार-बार हमको बहकाते हैं कि हमको दुश्मन इकट्ठा नहीं होने दे रहा है, और हमको स्पेशली नाम कह के कहते हैं कि ब्राह्मण बड़ा चालाक और शातिर है, वो हमको इकट्ठा नहीं होने दे रहा है, वो हमको जातियों में तोड़ के रखता है, जबकि जातियां ब्राह्मण ने नहीं बनाई हैं। ये बात एनालिसिस ऑफ cast में साफ-साफ है। उसमें इतनी क्षमता नहीं है, वो इतना ज्ञानवान नहीं है, वो तो याचक है, वो तो याचना करने वाला व्यक्ति है। याचना करने वाला, मांग कर खाने वाला अकलमंद नहीं होता, उसका तो जमीर मरा हुआ होता है जो मांग के खाता है, चाहे किसी भी तरह से मांग के खाए। इसलिए बड़ा साधारण सी बात है कि जो हमसे पैसा ले जाते हैं, जो हमारे नेता हैं, वो अपनी गलती छुपाने के लिए कहते हैं कि दुश्मन बड़ा शातिर है, ब्राह्मण बड़ा शातिर है, तो वो ये कहते हैं कि हम बड़े निकम्मे हैं, हम शातिर नहीं, हम बेवकूफ हैं। वो ये प्रूव करते हैं। वो जब बार-बार कहते हैं कि दुश्मन ने हमको तोड़ा है, तो वो ये कहते हैं बार-बार कि उसने हमको तोड़ा और हम टूट गए, हम में क्षमता नहीं है, हम बड़े आसान से टूट जाते हैं, हम निकम्मे लोग हैं, हमें अकल नहीं है। और इस बात का खूब जोर शोर से प्रचार करते हैं और पैसा ले जाते हैं और अपनी गलती को छुपा जाते हैं।
आपके जुड़ने में, आपके इकट्ठे होने में कौन सा दुश्मन आता है, कौन सा तोड़ता है, किसी का नाम अगर आप ढूंढेंगे तो दूर से नहीं मिलेगा। 6743 जातियों को बनाने वाला आज तक कोई दुनिया में है नहीं। पूरी हिस्ट्री में किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं है, कहीं कोई लिखित में एक डॉक्यूमेंट नहीं है। बाबा साहब Ambedkar बता के जाते हैं ये हवा में चलती है, ये मन से चलती है, मानसिक चीज है, ये किसी ने बनाई नहीं है ये। और जो 29 लाख संगठन बने हैं वो ऐतिहासिक हैं, वो हिस्ट्री है, उसके डॉक्यूमेंट हैं, वो लोगों ने बनाए हैं। और वो उन लोगों ने बनाए हैं जो अपना निकम्मापन छुपाते हैं, जो हमारे सोसाइटी को, हमारे समाज को जुड़ने नहीं दे रहे हैं और बड़े शान से और बड़े शातिर तरीके से अपने इस अपराध को, अपने इस निकम्मेपन को, अपने इस क्राइम को ब्राह्मण के और दुश्मन के सर पर डाल रहे हैं। वो कौन सा आदमी है जो इनसे ये कह के गया कि 29 लाख संगठन बना लो? कौन सा ब्राह्मण है, कौन सा मनु है, कौन सा मनुवाद है, कौन सा वो दुश्मन है, कौन सा वो शातिर आदमी है? किसी एक का नाम तो बताओ कि किसके कहने पे तुम 29 लाख संगठन बना लेते हो, किसके कहने पे तुमने 4 लाख संगठन बताए, बताओ ना। तुम्हारा हाथ पकड़ के कौन सा वहाँ रजिस्ट्रेशन करा के गया है रजिस्ट्रार एक्ट में, हमें दिखाओ ना एक भी आदमी कि ये आदमी हमें तोड़ने आया था। bamcef जब 1978 में बनी है, मुझे बताओ, हमें बताओ, हम सबको बताओ, हमको ज्ञान दो कि कौन सा ब्राह्मण था जो तुम्हारा bamcef तोड़ के चला गया, कौन सा दुश्मन था जो तुम्हें टुकड़ों में तोड़ के चला गया। उसका नाम लिखो हिस्ट्री में कि ये आदमी आया, इस आदमी ने हमारा हाथ पकड़ा और हमसे कहा अरे तुम निकम्मे लोगों टूटो, अब अब तुम टूट जाओ, और तुम टूट गए। और तुम पूरे दिन रट्टा मारते रहते हो दुश्मन ने तोड़ा, दुश्मन ने तोड़ा। कौन सा दुश्मन आया? इतनी किताबें मैं पढ़ पढ़ चुका हूं, एक दुश्मन नहीं मिला मुझे जो 29 लाख संगठन बनाने के लिए प्रेरित करता हो या एक लाइन कह गया हो कि तुम अपने समाज को इकट्ठा करने के 29 लाख संगठन बनाना, 4 लाख एक्टिवेट बनाना। कोई तो बताए, एक नाम तो होता 29 लाख में, एक नाम नहीं मिलेगा आपको। ये 29 लाख संगठन और 4 लाख संगठन बनाने वाले ये खुद ये लोग हैं और ये खुद टूटते हैं। और उस टूटने का कारण हम कई बार बता चुके हैं और बार बार बता रहे हैं। और अब तो ये बात जंगल में आग की तरह फैल रही है कि जितने भी सामाजिक काम करने वाले लोग हैं, ये काम नहीं करते कुछ भी, ये याचक हैं। जैसे ब्राह्मण याचक है, हाथ फैला के दरवाजे में माँगता है, वैसे ही ये याचक हैं। बस फर्क इतना है कि वो दूसरा वर्ण से आता है और ये अपने समाज में ही खुद ठगने के लिए आते हैं और डराते हैं और धमकाते हैं और कहते हैं कि ऐसा हो जाएगा और वैसा हो जाएगा। किसके नाम से डराते हैं? ब्राह्मण के नाम से। डर और पैदा करते बच्चों में। वो कभी नहीं डराता, वो कभी डरा नहीं आता, वो अपना काम करता है, उसकी नीति अलग है, वो भी अपने बच्चों के लिए फाइट करता है, हम भी अपने बच्चों के लिए फाइट करते हैं, मगर हमारी फाइट में, हमारी लड़ाई में, हमारे इस काम में, हमारे इस संवैधानिक अधिकार में जो सबसे बड़ा रोड़ा है वो हमारे खुद के लोग हैं।
ब्राह्मण नहीं आता दूर दूर तक <clears throat> वो बच के रहता है हमसे। उसे पता है कि हम कितने संख्या में हैं, इसलिए वो याचक और याचना करके अपना काम निकाल लेता है। वो कभी नहीं लड़ा, कभी सामने नहीं आया वो। मगर उसको कहते हैं वो छुपा हुआ है। अरे भाई वो छुपा हुआ है तो तुम उस छुपे हुए को देख क्यों नहीं रहे हो? वो कितने सालों से छुपा हुआ बोलते रहोगे कि छुपा हुआ है, छुपा हुआ है, छुपा हुआ है, तुमको आज तक दिखाई नहीं दिया। तुम अंधे हो, अकल से पैदल हो, तुमको समझ में नहीं आता कि वो कहाँ छुपा हुआ कहाँ नहीं। अगर तुम आज तक उसको नहीं देख पाए तो इस धंधे को बंद करो ना। जब तुम में देखने की क्षमता नहीं है और बार बार कहते हो छुपा हुआ है, छुपा हुआ है, छुपा हुआ है, जब तुम इतना नहीं देख पाते कि इकट्ठा होते ही सब चीजें ठीक हो जाएंगी, तो तुम अंधे तो हो, तुम्हें अकल तो है नहीं जरा भी। तुमको ये समझ में नहीं आता कि संविधान कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी है उसका उतना अधिकार मिलेगा, और बार-बार कहते हो कि पचासी परसेंट है, और अब तो ये कहते हैं कि पचासी परसेंट से भी ज्यादा है। तो तुमको अकल नहीं है कि पचासी परसेंट है तो इनके टुकड़े करके ये पचासी के आधा परसेंट रह जाएंगे या पचासी परसेंट बनेगी। ये संगठनों को इकट्ठा करने में, मर्ज करने में मौत आती है। जब टूटते हो, जब दो टुकड़े करते हो तो समाज से पूछते हो क्या कि अब हम दो टुकड़े करेंगे? जब संगठन बनाते हो तो समाज के पास जाते हो कि एक संगठन बनाए? समाज ने कभी अलाउ नहीं किया, समाज ने कभी नहीं कहा कि आप एक संगठन के अलावा दूसरा संगठन बनाओ। जितने संगठन बनाते हो अपनी मर्जी से बनाते हो, जितने टुकड़े करते हो अपनी मर्जी से टुकड़े करते हो, और इस पाप को छुपाने के लिए, इस अपराध को छुपाने के लिए, इस क्राइम को छुपाने के लिए दुश्मन दुश्मन करके उसका नाम रखते हो और हमें बेवकूफ बनाते हो। और आज हमारी ये हालत हो गई कि हमारे सारे अधिकार चले गए। इसलिए हम खुद के दुश्मन हैं, क्योंकि हम उनसे कभी हिसाब नहीं मांगते। वो तो अपना काम करने में जैसे वो तो एक के दो, दो के चार संगठन और बराबर पैसा मिलता है उनको। उनके स्टैंडर्ड से, उनके स्टेटस से आप समझ सकते हैं कि वो कितना पैसा लेते हैं हमसे। उनकी कोई भी गाड़ी बीस पच्चीस तीस लाख से कम नहीं होती, वो जहाजों में उड़ते हैं, उनकी बढ़िया बढ़िया प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं, उनकी बढ़िया बढ़िया रैली होती हैं जिनमें बीस बीस और तीस तीस लाख रुपए लगता है। वो बढ़िया तरीके से खूब दावतें उड़ाते हैं, उनके जो पंडाल लगते हैं वो शादी समारोह जैसे फाइव स्टार जैसे पंडाल लगते हैं। वो पैसा कहाँ से आता है? कोई कमाता तो है नहीं, किसी की कोई इंडस्ट्री फैक्ट्री तो है नहीं, कोई कहीं नौकरी वोकरी तो करता नहीं। ये जितने भी सामाजिक काम करने वाले हैं या जो इस तरह का काम कर रहे हैं वो सारे बेरोजगार हैं। तो उनका रोजगार कहाँ से चलता है, उनका धंधा कहाँ से चलता है? उनका धंधा हम जैसे बेवकूफों से चलता है, जो अपने अधिकार भी दे रहे हैं, सारे अधिकार भी भेज दिए और पैसा भी देते हैं इस उम्मीद में कि ये कुछ करेंगे। अरे भाई वो कुछ करने लायक होते तो ये काम ना करते, याचना वाला, ये जो काम वो कर रहे हैं मांग के खाने वाला, ये काम ना करते। वो कुछ करने लायक नहीं है, इसको समझ जाओ। और कुछ करने लायक होते तो सत्तर साल में बहुत कुछ कर चुके होते। हर प्रकार के संगठन बन चुके हैं, राजनीतिक संगठन बन चुके हैं, सामाजिक संगठन बन चुके हैं, लड़कों के दल बल के संगठन बन चुके हैं, धर्म के बहुत सारे संगठन बन चुके हैं, आर्थिक सेक्टर में बहुत सारे जो पैसे के क्षेत्र में बहुत सारे संगठन बन चुके हैं, बहुत सारे सांस्कृतिक संगठन बन चुके हैं। भाई कितने संगठनों का और इंतजार करोगे और कौन से संगठन को ट्राई करोगे?
एक बार संघ को ट्राई कर लो, जिसने पहले भी ज़िंदगी में बचाया और जो फिर बचाने के लिए खड़ा हुआ है, क्योंकि ये संघ ही इस समय साधन है। और ये संघ को नेता नहीं चला सकता, क्योंकि इसमें नेता की एंट्री नहीं है, इसमें कोई नेता नहीं होता। संघ में कभी कोई नेता पैदा नहीं होता, संघ में तो संघ ही पैदा होता है, संघ तो साधारण लोगों से चलता है। इसलिए जो हमसे गलतियाँ हो रही हैं, उनकी गलती तो वो जाने, क्योंकि उन्होंने तो बेड़ा गर्क हमारा कर दिया, मगर हमसे जो गलती हुई है, उस गलती को सुधारने का समय आ गया है। उन पे विश्वास छोड़ना है, वो हमारे विश्वास हमारे ऊपर है, तो उनको अपने हाल पर छोड़ देना है, उनको पैसा नहीं देना और कुछ नहीं कहना है। जो आपने किया बहुत अच्छा, जो आपने नहीं किया बहुत बढ़िया, जो आप हमारे अधिकार सारे सारे दे आए बहुत बढ़िया, कोई गिला शिकवा नहीं है, क्योंकि हम ही बेवकूफ हैं। अगर हमने हर साल हिसाब लिया होता कि बताओ एक साल में कितने अधिकार आए कितने नहीं, दूसरे साल में कितने आए, तो वो ठीक हो जाते। सत्तर साल में हमने नहीं पूछा कि तुम क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, तो गलती हमारी है, तो गलती हमें भुगतनी पड़ेगी। तो इसलिए अब उनको कोई पैसा नहीं देना, अब उनको कोई भी बात नहीं करनी है। वो पैसा मांगने आए तो उनसे कहना कि पैसा देंगे तब, अधिकार लौट के आएँगे जब, इकट्ठे होके आओगे जब, जब पैसा देंगे। अभी पैसा देने का समय नहीं है, अभी काम करने का समय है। और नेताओं की तरफ मत देखना भाई, नेता इकट्ठे नहीं होंगे जिंदगी में कभी भी, ये गारंटी है। ये बहुत सारे लोगों ने चेक कर लिया है, नेता इकट्ठे नहीं होंगे। अगर वो इकट्ठे होते तो कम से कम दो नेता तो इकट्ठे हो जाते। पूरे भारत में उनतीस लाख संगठनों में आप दो संगठन भी ऐसे नहीं पाओगे जो एक मंच पे बैठ के ये कहते हैं कि हमारा विलय हो गया, हम डिजोल्व करके अब एक हो गए। आपको दो नहीं मिलेंगे, क्योंकि अगर वो दो नेता मिलते हैं तो उनमें पहला झगड़ा ये रहता है, दोनों के मिलने के बाद नेता एक रहेगा तो नेता कौन बनेगा, जो ये पैसा आएगा इसका पैसे का हिसाब कैसे होगा। पहले तो दुकानें अलग अलग थी, अब दुकान अगर एक हो गई तो उसका मालिक कौन होगा। इस मालिकाना हक की वजह से दो संगठन भी आज तक भारत में एक नहीं हुए। दो के चार तो हो गए, चार के आठ तो हो गए, मगर चार के तीन नहीं हुए, चार के आठ हो गए। क्योंकि सबको अपनी अपनी टेरिटरी चाहिए, सबको अपनी अपनी स्टेट चाहिए, सबको अपने अपने गुलाम चाहिए, सबको अपना अपना खाता चाहिए, सबको प्रधान और मालिक बनने का शौक है। और वो इतने ही लोगों का प्रधान बनना है, उनको देश का प्रधान नहीं बनना, उनको राज्य का प्रधान नहीं बनना, उनको तो हमारे टूटे फटे जो लोग हैं इन्हीं को और कमजोर करके इनका प्रधान बनना है। और प्रधान भी कैसे हैं जिनकी कहीं कोई चलती नहीं, चले कहाँ से। उनतीस लाख संगठनों में संविधान सुनता नहीं, संविधान जब सुनेगा जब सारे इकट्ठे हो जाएंगे। इसलिए ये समस्या इतनी भारी है जो हमें गुमराह किया हुआ है, इस समस्या से निपटने का जो एक साधन है वो साधन अब हमारे पास में आखिरी है, जिसको समण संघ बोलते हैं। ये साधन इसलिए आखिरी है क्योंकि समण संघ के बाद में कोई और होप नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, कोई आशा नहीं है, क्योंकि समण संघ में साधारण लोग इकट्ठे हो रहे हैं।
और साधारण लोगों का संघ है। और समण संघ ने पहले भी ये काम किया है जब बचाया है। बुद्ध से पहले समण संघ था, बुद्ध के बाद जब सम्राट अशोक ने महाभारत बनाया तब समण संघ था, लगातार राज चलता रहा और जब समण संघ टूटा तब हमारी हालत खराब हुई। इस संघ को बहुत सारे लोग ले गए, हमें छोड़ के। तो अब इस संघ को आजमाने का समय आ गया है। इसको आजमाएँगे और ये कामयाब होता है, इसकी गारंटी है, क्योंकि ये गारंटेड है। इसके जो नियम है वो इतने कमाल के हैं जिसका कोई जवाब नहीं। नेता इस समण संघ के नियम से दूर भागते हैं और नेता इसकी बुराई करते हैं, क्योंकि इसमें नेतागिरी नहीं कर सकता कोई व्यक्ति, इसमें चंदा नहीं ले सकता, इसमें चंदे का धंधा नहीं कर सकता, इसमें पैसे नहीं लिए जा सकते, इसमें पब्लिक से कोई पैसा नहीं लिया जाता और ये कभी राजनीति में जाएगा नहीं। तो ना ये नेता पैदा करता है, ना ये राजनीति में जाएगा और ना ये चंदा लेता है। ये तीन बातें नेताओं की जान है और ये तीनों बातें इसमें नहीं होती। तो जान तो निकल गई, तो नेता तो करेगा क्या यहाँ के, नेतागिरी चलेगी नहीं, चंदा पैसा मिलेगा नहीं और राजनीति में जाएगा नहीं, तो संघ कैसे काम करता है? ये बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आपको हमेशा याद रखनी है और लोगों को बतानी है। तो संघ कैसे काम करता है? काम करते हैं लोग, तो सारे लोग मिलकर यहाँ काम करते हैं। तो संघ का मालिक संघ होता है। संघ के नियम पहले से डिसाइडेड हैं, पहले से तय किए हुए हैं, यहाँ कोई नया नियम नहीं बनता। यहाँ चर्चा होती है, वही नियम आता है निकल के जो पहले से है, जो बुद्ध से पहले चल रहा था, जो बुद्ध ने लिखित में दिए और जो बाबा साहब Ambedkar ने संविधान में दिए। आप कह सकते हैं कि संविधान ही इस संघ का लीडर है। सांघिक ढांचा है ये। सांघिक का मतलब संघ का स्ट्रक्चर है, नेता का स्ट्रक्चर नहीं है, व्यक्ति का स्ट्रक्चर नहीं है, राजा का स्ट्रक्चर नहीं है। मतलब यहाँ कोई राजा नहीं हो सकता, यहाँ व्यक्तिवाद नहीं हो सकता, यहाँ कोई जो नेता है वो यहाँ का मालिक नहीं हो सकता। संघ इसका मालिक रहेगा। ये संघीय ढांचा है जो भारत के संविधान का ढांचा है। भारत गणराज्य संघ का संघीय ढांचा। संघ का मतलब संघ ने जो बनाया हुआ स्ट्रक्चर है। इस संघीय ढांचे में हर व्यक्ति इंपॉर्टेंट है, यहाँ सबकी चलती है। जिसको जो करना है वो अपना यहाँ आए, आके बताए कि उसको ये करना है, अपना प्रस्ताव लेके आए। अगर संघ ने, सारे लोग बैठेंगे, अगर संघ ने पास कर दिया बहुमत से, चर्चा होती है तो वो नियम बन गया, मगर उस व्यक्ति का नियम नहीं है जिसने प्रस्ताव पारित किया है, संघ का नियम हो गया, प्रॉपर्टी संघ की हो गई। तो यहाँ कोई भी किसी के ऊपर बोझ नहीं है। यहाँ सारे लोग अपना खाना लेके आते हैं जब कभी सभा करते हैं, मीटिंग करते हैं। और अगर खाना लेके नहीं आए, ऐसी जगह जाए जहाँ खाना नहीं है, तो अपने पैसे का खाना खाएँगे, तो खाना अपने पैसे खाएँगे। और यहाँ नियम है कि जब खाना नहीं, बाजार से नहीं खाते और अपना लेके आते हैं तो सारा खाना इकट्ठा करके मिलाते हैं, तो कोई अपना खाना नहीं खाता, सारा खाना संघ को दान हो जाता है, एक साथ इकट्ठा होता है। उसमें से आप खाना लेते रहिए, खाते रहिए, लेते रहिए, खाते रहिए। ये संघीय स्ट्रक्चर है। इसमें व्यक्तिवाद खाने में भी नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि कोई व्यक्ति अपना खाना लाए और कोने में ले जाके अपना ही खाना खाएगा, नहीं खा सकता। संघ के साथ बैठेगा तो खाना संघ को दान हो गया, फिर वो खाना आपका नहीं है। इतनी छोटी छोटी बातें इसके नियम है जो बड़े कमाल के हैं।
तो यहाँ आने जाने में कोई किसी का बोझ नहीं बनता। यहाँ सब अपने पैसे से जाते हैं। कार से अगर जा रहे हैं तो कार में जितने लोग बैठे हैं, वो आने जाने वाले का जितना खर्चा होता है बराबर करके उसको देते हैं। संबंध बहुत तगड़ा है, भाईचारा बहुत तगड़ा है, परिवार बहुत तगड़ा है, मगर कोई किसी के ऊपर बोझ नहीं है। ना कोई किसी से बड़ा है, ना कोई किसी से छोटा है। तो सब यहाँ जितने नर हैं, एक दूसरे का सम्मान करते हैं और सर कह के बोलते हैं। चाहे वो एज में छोटा है, चाहे बड़ा है, चाहे बड़ा अफसर है, चाहे छोटा है, चाहे अफसर है या नहीं है, चाहे किसान है, चाहे मजदूर है, चाहे पहली बार आया है, चाहे बार बार आया है, अगर इस पोर्टल पे आ गया, आज यहाँ 246 लोग अभी हैं तो 246 को जो बात करेगा, जो भी समर संगी बात करेगा, नए व्यक्ति को भी वो सर लगा के बात करेगा और फीमेल को बहन जी लगा के बात करेगा। तो बोलने में भी समानता है तो बैठने में भी समानता है। जब सभा होती है तो सारे ज़मीन पे बैठते हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं होता। और अगर कुर्सी पे बैठेंगे तो सारे कुर्सी पे बैठेंगे और कुर्सी का किराया होगा तो अपना अपना देंगे। तो बोलने में समानता है, तो बैठने में समानता है, तो काम में समानता है। हर व्यक्ति बोल सकता है। सभा जब तक चलती है, जब तक आखिरी व्यक्ति ये ना कहे कि मुझे बोलना है, सबकी सुनी जाती है। काम की बात हो तो सारे लोग मान लेते हैं, काम की बात ना हो तो लोग कहते हैं बैठ जा भैया, काम की बात नहीं है तो बैठ जाता है। मगर रहता संघ, संघ में कोई किसी व्यक्ति की ना एंट्री करा सकता है ना निकाल सकता है। यानी कि संघ में सदस्यता लेने के लिए किसी को ना फार्म भरना है, ना किसी को यहाँ अर्जी देनी है, ना पर्ची देनी है, ना ही कोई फीस है, ना ही कभी फीस जिंदगी में थी और ना ही होगी। जो समण में समाज में पैदा हुआ है, समण का मतलब आज के समय का S C, S T, O B C या जो बमण नहीं है, सिंपल सा समझें, जो बमण नहीं है वो समण है, जो भारत में है, और जो यहाँ से बाहर गए वो लोग भी समण है। तो समण होना जरूरी है। अगर समण है तो वो इसका मेंबर हो गया, तो जो काम करता है वो एक्टिव मेंबर हो जाता है, जो काम नहीं करता है वो साधारण मेंबर रहता है। तो मेंबर अपने आप बन जाता है। तो मेंबरशिप को कोई चैलेंज नहीं कर सकता, कोई निकाल नहीं सकता। कोई भी व्यक्ति अगर कोई संघ के घात करता है या संघ के विरोध में कोई काम करता है तो पूरा संघ बैठता है और वो ये कहता है ये व्यक्ति ने समण घात किया है, समण संघ घात किया है, इसको समण संघ से आदेश पारित होता है, एक साल के लिए निकालना है, दो साल के लिए निकालना है, हमेशा के लिए निकालना है, छह महीने के लिए निकालना है, या वो पाचित्य है प्रायश्चित कर ले, या बहुत सारे नियम है इसके जो पहले दिए हुए हैं। जैसे जैसे जरूरत पड़ रही है वैसे वैसे बनते जा रहे हैं, अप्लाई होते जा रहे हैं। तो संघ ही निकाल सकता है किसी को, व्यक्ति नहीं निकाल सकता। बेशक कोई व्यक्ति कहीं भी काम करे, चाहे वो पार्टी में काम करे, चाहे वो किसी संगठन में काम करे, चाहे वो काम करे या ना करे, चाहे वो चुनाव लड़े या ना लड़े, वो सब समण संघ के मेंबर हैं। तो यहाँ किसी को, क्योंकि संघ कभी राजनीति में नहीं जाता, मगर यहाँ का कोई व्यक्ति राजनीति में जाना चाहे तो जा सकता है, फिर वो एक्टिव मेंबर नहीं रहेगा, नॉर्मल मेंबर रहेगा, क्योंकि बाबा साहब ने राजनीति का पूरा सिस्टम बनाया है, पार्टी बनाई है, और ये हमारा लेटेस्ट संघीय ढांचा है, देश का ढांचा है, इसमें हमें हिस्सा लेना चाहिए बढ़ चढ़कर। मगर संघ नहीं जाएगा, संघ कभी राजनीति में नहीं जाता, राजा के पास कभी नहीं जाता, वो वो अलग रहता है, उसका संघीय ढांचा अलग रहता है।
ये यहाँ की बहुत छोटी छोटी और बहुत सिंपल सिंपल सी बात है जो इस संघ को मजबूती प्रदान करती है। तो इस संघ का कभी रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि संघ सबका है। रजिस्ट्रेशन किसके नाम कराओगे भाई? जब एक एक सौ बीस करोड़ लोग हैं और सारे सारे समण संघी हैं, सबके सब समन संघी हैं, तो किसके नाम रजिस्ट्रेशन कराओगे? तो सबकी प्रॉपर्टी है, सब इसके मालिक हैं, हर व्यक्ति इसका मालिक है, तो रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। रजिस्ट्रेशन जो होता है वो प्रॉपर्टियों का होता है, वो संगठनों का होता है, वो कार का होता है, वो जमीन जायदाद का होता है। संघ का कभी रजिस्ट्रेशन नहीं होता। इसलिए कोई अगर ये सोचे कि इसका कोई रजिस्ट्रेशन होना होना चाहिए तो रजिस्ट्रेशन जिंदगी में नहीं हो सकता। तो संघ का कोई अकाउंट भी नहीं होता, क्योंकि संघ जब पैसा लेता नहीं तो अकाउंट भी नहीं। तो काम कैसे चलाते हैं? काम ऐसे चलाते हैं कि जो छोटा मोटा कोई खर्चा होता है तो जो एक्टिव मेंबर हैं वो अपने आप ही जिसको जो देना होता है वो दे देता है। बस इतना ही लेते हैं कि जितने में वो काम चल जाए। जैसे पोर्टल का खर्चा है तो इसके एक्टिव मेंबर बहुत सारे हैं, वो ज्यादा पैसा खर्चे में नहीं आता, वो काम चल जाता है। और संघ कभी फालतू पैसा खर्च नहीं करता, ना तो वो मंच लगाता है, ना माइक लगा लगाता है, ना पंडाल लगाता है, ना शादी ब्याह जैसा कोई फंक्शन करता है। खाने का तो मैंने आपको बता दिया। तो जमीन पर सारे बैठते हैं तो फोकट की जमीन लेते हैं, फ्री की। कोई वाल्मीकि भवन, कोई कबीर भवन, कोई रविदास भवन, कोई Ambedkar भवन, कोई गाडगे भवन, कोई सतनामी भवन, कोई रविदास भवन, ऐसा कोई भवन ले लेते हैं, किसी का मिल जाए, कोई गुरुद्वारा मिल जाए, वो ले लेते हैं। और अगर कहीं कुछ देना भी पड़ जाए साफ सफाई का पैसा, तो जो उसके एक्टिव मेंबर होते हैं वो अपनी पॉकेट से चुपचाप दे देते हैं, कोई किसी को जिक्र नहीं करता, बराबर देते हैं सारे। अगर सौ एक्टिव मेंबर हैं और सौ रुपये का खर्चा है तो एक एक रुपया दे देते हैं, कोई ज्यादा नहीं आता, काम चल जाता है। ये समण संघ का सिस्टम बहुत पुराना सिस्टम है, इस सिस्टम को कोई खत्म नहीं कर सकता। क्यों नहीं खत्म कर सकता? क्योंकि इसमें एक व्यक्ति कोई प्रधान नहीं है, ना इसमें पद है, ना इसमें पोस्ट है, ना इसमें प्रतिष्ठा है। तो मान लो कोई व्यक्ति ये सोचे कि मैं समण संघ में खत्म करूंगा समण संघ को और समण संघ की कुछ लेके जाऊंगा, तो क्या लेके जाएगा भाई? इसकी रजिस्ट्री तो है नहीं, मालिक तो कोई इसका है नहीं, तो अकेला आया तो अकेला चला जा। इसमें कोई पद नहीं है तो बिना पद का आदमी जाएगा तो उसे पूछता कौन है, क्योंकि संघ तो करोड़ों लोगों का है। तो इसमें कोई व्यक्ति जिम्मेदार है और वो ये कहे कि एक्टिव मेंबर है, मैं तो छोड़ के जा रहा हूं, तो जा भाई। दस बीस लोग अगर चले भी जाते हैं तो संघ पर फर्क नहीं पड़ता, तो दस बीस लोग पहले से तैयार रहते हैं। यहाँ सैकड़ों और हजारों लोग हैं जो लगातार काम कर रहे हैं। इसलिए कोई व्यक्ति कहीं जाके समण संघ का सौदा कराए, जैसे पहले हुआ है, पहले जैसे हुआ कि जिस व्यक्ति ने के नाम से कोई संस्था रजिस्टर कराई, वो व्यक्ति बदल गया, वो लेके चला गया, तो संस्था पूरी चली गई। तो संस्था जा सकती है, संगठन जा सकता है, मगर संघ नहीं जा सकता। ये संघ की गारंटी है। संघ पहले भी था, संघ बीच में भी था, संघ अब भी है और संघ जीवन भर रहता है। संघ को ना कोई पैदा कर सकता है और ना संघ को कोई खत्म कर सकता है। इसके जो फाउंडर हैं वो बुद्ध से पहले के लोग हैं। बुद्ध से भी पहले जो हमारे समण समाज के लोग हुआ करते थे, वो लोगों ने इसको बनाया है। <clears throat> वही नियम इसके चलते हैं।
संघ में जो एक बार नियम पास हो गया वो फिर सबको मान्य होता है। जैसे संघ में एक हज़ार आदमी की सभा बैठी और उसमें 600 आदमियों ने कहा कि ये नियम पास हो गया और 400 ने कहा जी कि नियम के हम विरुद्ध में हैं, और जब नियम पास हो गया बहुमत से तो फिर उन 400 लोगों को भी मानना पड़ेगा। फिर वो ये नहीं कह सकते कि हम इसे नहीं मानेंगे, और अगर वो इसे नहीं मानते हैं तो ये समण घात होगा, संघ के खिलाफ घात होगा, उस घात की सजा मिलेगी। वो 400 लोग निकाले जा सकते हैं क्योंकि संघ में 600 लोग अलग हैं। इसलिए यहाँ ऐसी नौबत नहीं आती, क्योंकि यहाँ संघ में जो काम होता है उस पर खूब चर्चा होती है, खूब वाद विवाद होता है, नियम पे खूब होता है, और कोई नियम गलती से बन भी जाए तो दोबारा ठीक कर लेते हैं, उसको दोबारा कर लेते हैं। यहाँ कोई अहम और ईगो नहीं है किसी के पास भी। तो ये समण संघ में जो काम चल रहा है, जो मीटिंग चल रही है, वो लोग खुद मीटिंग लगा रहे हैं और वो सारी मीटिंग समण संघ की होती है। व्यक्ति कोई काम कर सकता है, जैसे कल बहादुरगढ़ के अंदर मीटिंग करके आए 200 आदमियों की, वहां जिन लोगों ने भी लगाई उन लोगों ने मीटिंग लगाई, बहुत बढ़िया लगाई, मगर मीटिंग उनकी नहीं है, मीटिंग समण संघ की मीटिंग है। समण संघ ने मीटिंग दी है, आगे मीटिंग तय हो गई, वहां तीन चार और वो लगा रहे हैं, रेवाड़ी में लगने वाली है, रोहतक में लगने वाली है। एक मीटिंग से दस बीस मीटिंग आगे तैयार हो जाती है। ये सिलसिला बहुत तेजी से चल रहा है। जहां जहां मीटिंग लगती है वहां कुछ लोग आगे लगा लेते हैं, क्योंकि ये जो कंसेप्ट है, ये जो समण संघ का जो सिद्धांत है, ये हमारा पुराना, हमारे बाप दादा का सिद्धांत है और ये हमारे खून में है। इस सिद्धांत को खराब कहने वाला अभी तक एक व्यक्ति नहीं मिला, एक व्यक्ति नहीं मिला। चर्चाएं करते हैं लोग, बातचीत करते हैं, पसंद करते हैं, आंसर करते हैं, पूछते हैं, बताते हैं, पूछते हैं, वीडियो देखते हैं, मगर एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जो ये कहता हो कि ये संघ का सिस्टम खराब है। ये तो कहते हैं अजी बाद में कहीं ऐसा ना हो कि ये संगठन में ना चला जाए, बाद में ऐसा ना हो कि इसमें नेतागिरी ना जाए। तो उनको बताते हैं कि भाई नेतागिरी में तो तब जाएगा ना जब इसमें कोई नेता पैदा हो, कोई व्यक्तिवाद इसमें होता हो, और कोई व्यक्ति से लेकर तब भागेगा ना जब किसी के नाम रजिस्ट्री हो, व्यक्ति अकेला है भाग जाए, कोई व्यक्ति जो अपने आप को बहुत सियाणा समझता हो या बहुत ज्यादा समझता हो चला जाए, या कोई आदमी यहाँ आता है और उसकी प्रसिद्धि होती है तो चला जाए अकेला। अकेले वाले आदमी की इज्जत नहीं है। कई लोगों ने ट्राई किया शुरू में, कई लोगों ने कोशिश की कि हम समण संघ को ले जाएं, वो व्यक्तियों ने कोशिश की, वो अलग हुए, वो पता चला कि वो अलग ही रह गए, अकेले ही हो गए, वो संघ घात में और खामे का शामिल हो गए, संघ घात का ठप्पा लग गया। क्योंकि संघ के साथ लोग रहना चाहते हैं और संघ दो नहीं हो सकते, संघ तो एक ही होगा। कोई व्यक्ति ये कहे कि मैं अलग काम करना चाहता हूं, या कोई ग्रुप ये है कि मैं अलग काम करना चाहता हूं, तो क्या काम करेगा भाई? इससे अच्छे नियम कोई और है नहीं, और इससे अच्छा कोई नियम है तो ले आओ, वो तुरंत समण संघ मान लेता है। समण संघ में एक बहुत बड़ी खास बात यह है कि कोई भी अच्छी चीज मिलती है उसको तुरंत मान लेता है।
तो ले आओ भाई अच्छे नियम, कोई मना नहीं करता। और अगर कोई खराब नियम से कुछ कुछ बनाएगा तो वो तो वैसे डूब जाएगा। जितने भी खराब नियम के लोग थे, जिन्होंने संगठन बनाए, वो तो सारे खत्म हो चुके हैं। जितने भी खराब नियम के लोग थे, व्यक्तिवाद में थे, पैसा लेते थे, जिन्होंने संगठन बनाए, जिन्होंने टुकड़े किए समाज के, उनतीस लाख टुकड़ों में बदल दिया, वो तो सब खत्म है। वो परिणाम नहीं लेके आ सकते। हाँ इतना ज़रूर है कि उनके बाल बच्चे पल गए। चलो अच्छा है उनके बाल बच्चे पल गए, मगर भाई हमारे बाल बच्चे संकट में आ गए हैं तो अभी उनको पैसा देना बंद कर दो, अभी उनकी बात सुनना बंद कर दो, अपने बाल बच्चों को बचा लो। फिर कभी स्थिति ऐसी हो कि जब कभी सामान्य चीज़ हो जाए तो फिर देख देख लेना। फ़िलहाल तो इमरजेंसी है, फ़िलहाल तो आपातकालीन है, फ़िलहाल तो काल भैरव है। काल भैरव मतलब पुराने समय बोलते थे कि भयानक काल है, काल भयानक काल भैरव है इस समय। तो काल भैरव में सारी बातें छोड़ के हमें इकट्ठा होना है। जब हम बहादुरगढ़ की मीटिंग से आ रहे थे तो उसमें एक लड़का, नया लड़का था तो मैंने उससे पूछा कि आपने क्या सोचा, क्या समझा? वहाँ इतने सारे लोगों ने बताया तो आपको क्या समझ में आया? तो उसने कहा, जी, मुझे समझ में आया कि अब हमें Ambedkar पे काम करना है Ambedkar पढ़ाना है और Ambedkar का जय करना है। तो मैंने कहा, आप पूरा नहीं समझे। हमें Ambedkar का जय नहीं करना, हमें रविदासवाद का जय नहीं करना, हमें वाल्मीकिवाद का जय नहीं करना, हमें कबीरदासवाद का जय नहीं करना, हमें बुद्धवाद का जय नहीं करना, हमें किसी भी संतवाद का जय नहीं करना। इस समय तो सिर्फ़ एक ही चीज़ करनी है हमें, जो हमारे महापुरुषों ने सबने बताई है, जो सारे महापुरुषों ने कहा है, साधु संगति करो, संगत में रहो। जो बुद्ध ने कहा है, संघन शरणं गच्छामि। जो बाबा साहब Ambedkar ने कहा है, ऑर्गेनाइज। और जो हमारे माँ बाप कहते हैं कि अगर मुसीबत आए तो सारे भाई एक साथ हो जाओ। जब भी मुसीबत आए, भयानक काल आए तो सारे काम छोड़ के एक साथ हो जाओ। हमको इस समय बस संघ में आना है और कोई काम नहीं करना। बाकी हम बाद में करेंगे, अगर जीवित रहे तो हम सारे बात बाद में कर लेंगे। ये काम करना है। ये बताया जा रहा है कि भैया आपातकालीन है, अभी सब चीज़ छोड़ो। अगर ज़िंदा रहेंगे तो झगड़ लेंगे, ज़िंदा रहेंगे तो विचार विमर्श कर लेंगे, ज़िंदा रहेंगे बचेंगे तो वैचारिक विद्वता झाड़ लेंगे, कितने विद्वान है आपस में तय कर लेंगे। ज़िंदा रहेंगे तो कौन बुद्धिमान है कौन नहीं है ये बाद में तय कर लेंगे। ज़िंदा रहोगे तभी तो तय करोगे ना। अभी तो आपातकाल है, खाने को रोटी नहीं है, नौकरी सारी चली गई है, बीस परसेंट बची हैं, बीस परसेंट दस साल में खिसक जाएँगी, खत्म हो जाएँगी। कोई कोई पचास साल का है, कोई पचपन साल का है, कोई छप्पन साल का है, पाँच सात साल में रिटायर हो जाएँगे। नहीं तो डिपार्टमेंट बिक गए हैं तो V R S C R S मिल जाएगा जैसे पहले मिला है। तो प्राइवेट में नौकरी है नहीं, तो खेत है नहीं, तो खलियान है नहीं, तो इंडस्ट्री है नहीं, तो पढ़ाई महँगी हो गई है। प्राइवेट में पैसा मिलता है बीस हज़ार रुपया पूरी ज़िंदगी चली जाती है, घर का किराया नहीं दे सकते, घर को ठीक नहीं करा सकते, गाड़ी में पेट्रोल नहीं भरवा सकते, आने जाने का किराया नहीं दे सकते, बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, पढ़ाई बंद हो जाएगी। एक करोड़ में डॉक्टर है, पचास पचास लाख में इंजीनियर है, हॉस्पिटल में कोई बच्चा बीमार हो जाए तो एक लाख दो लाख वैसे चला जाता है, कहाँ से लाओगे? कपड़े बेच के घर बेच के दोगे तो बीस साल में वहीं आ जाओगे। इस भैरव काल में, इस भयानक काल में जब बिजली कड़के और जब बादल घड़के और जब पानी भर जाए बाढ़ का, तो सारे लोग अपने आप इकट्ठे हो जाते हैं। लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, सियाने लोग हैं, ज्यादा चालाक लोग हैं, शातिर लोग हैं, तो जंगल में समझो, जंगल में जाओ। जंगल में जब बारिश होती है या बाढ़ आती है तो सारे जानवर अपने अपने जितने भी झुंड बना खड़े हो जाते हैं। ये देखना, ये नेचुरल प्रोसेस है कि सारे जानवर जैसे ही उनको ये देखता है कि भयानक काला रखा है, तुरंत खड़े हो जाते हैं। यहाँ तक कि रात में भी जब वो आराम करते हैं जंगल में तो झुंड में रहते हैं। रात में भी जंगल के सारे जानवर झुंड में रहते हैं रात में। इसलिए ये भयानक है, भैरव काल है, झुंड में आ जाओ, इकट्ठे हो जाओ, अभी सब भूल जाओ, अभी कुछ नहीं करना, अभी सिर्फ एक काम करना है, जुड़ना है और जोड़ना है, जुड़ना है और जोड़ना है। जिद्द है जिंदा रहने की, जिद्द है जुड़ने की। जुड़ेंगे तो जिंदा रहेंगे और जिंदा रहेंगे तो बाकी बातें बाद में कर लेंगे। जब जिंदगी ही नहीं रहेगी तो क्या झगड़ा करोगे किसे। इसलिए अभी सारे बात के बाद सिर्फ एक बात है कि हमको सिर्फ इकट्ठा होना है, सिर्फ इकट्ठा होना है और जुड़ना है। अगर हम जल्दी, जितनी जल्दी जुड़ जाएंगे उतनी जल्दी हमारे सारे कष्ट खत्म हो जाएंगे। ये बहुत आसान सी बात है कि जो लोग जुड़ते हैं उनके कष्ट ऑटोमेटिक खत्म हो जाते हैं। कैसे खत्म हो जाते हैं? एक व्यक्ति घर में अगर रहता है तो मायूस रहता है, एक साथी उसे मिल जाए तो थोड़ी खुशी आ जाती है, भरा पूरा परिवार मिले तो बेफिक्र होकर सोता है, उसे कोई टेंशन नहीं, अम्मा कर लेगी, बापू कर लेगा, भाई कर लेगा, सब एक दूसरे के आश्रित रहते हैं। काम तो सारे ही करते हैं मगर एक दूसरे को सुरक्षा का एहसास रहता है। वही समय है हमारा कि हमको सारे काम छोड़ के इकट्ठा होना है। और जिसको ये बात समझ में नहीं आती कि इकट्ठे होने से हम बच जाएंगे, उसको समझाना चाहिए कि जब 2 अप्रैल को इकट्ठे हुए तब बच गए, जब सरदार इकट्ठे हुए तब बच गए, जब अंग्रेजों से पीछा छुड़ाया, जब अंग्रेज यहाँ थे इकट्ठे हुए तो अंग्रेज भाग गए, जब चार आदमी इकट्ठे होते हैं तो चार आदमी जो लड़ने आते हैं वो भाग जाते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। इसलिए आप अगर इकट्ठे हो गए तो कितनी बड़ी मुसीबत है वो बच जाएगी। तो इकट्ठे हो गए तो संविधान में हिस्सेदारी मिल जाएगी, क्योंकि संविधान भी ये कहता है कि इकट्ठे होके आओगे तो मैं आपके आपके अधिकार दे दूंगा, जिन अधिकारों के लिए आप लड़ रहे हो, जिन अधिकारों की बात कर रहे हो। बस इतना सा हमारा कंसेप्ट है, इतनी सी बात है। और इतनी सी बात के लिए हमें दिन रात मेहनत करनी है। इकट्ठा करने के लिए अमेरिका से नहीं आने वाला कोई, इकट्ठा करने के लिए अफगानिस्तान से नहीं आने वाला कोई। हमें बचना है तो हमें इकट्ठा होना पड़ेगा। इसलिए हर व्यक्ति का काम है संघ में, यहाँ कोई नेता नहीं है। पहले नेताओं के बहुत भरोसे रह चुके हो, अब यहाँ कोई नेता नहीं, अब तो अपने भरोसे हो। इकट्ठे होगे, खुद काम करोगे, खुद जोड़ोगे, खुद जु-, खुद जुड़ोगे तो बचोगे, और जोड़ोगे नहीं, जोड़ोगे नहीं तो बचोगे नहीं, और बचोगे नहीं तो आपका तो उम्र पूरा हो लिया है, आपके बच्चे बाद में बहुत बुरी स्थिति में आने वाले हैं। इसलिए जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी जुड़ जाइए, बिना सोचे समझे जुड़ जाइए। जुड़ने का दुनिया में कोई नुकसान नहीं है।
अगर आपको लगता है कि जुड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है तो ये भी मान लीजिए कि जुड़ने का कोई नुकसान नहीं है। और आप किसी भी अंधे से पूछेंगे क्या जुड़ने का फ़ायदा है तो अंधा भी कहेगा जुड़ने का तो बहुत फ़ायदा है, मैं अंधा हूँ, जब मुझसे कोई आंख वाला जुड़ जाता है तो मेरी भी आंख आ जाती है। ये ऐसे छोटे छोटे एग्जाम्पल हैं जुड़ने के, जो आप समझोगे तो और रात को सोचोगे तो आपको तुरंत समझ में आते चले जाएंगे। और आप फ़ोन उठाइए और लोगों को जोड़िए, एक डायरी ले लीजिए, एक पेन ले लीजिए, अपने रिश्तेदारों को सबको जोड़िए, पोर्टल से जोड़िए, मीटिंग कीजिए, बहुत सारी मीटिंग लगातार चल रही हैं, सारी मीटिंग में जुड़िए, लोगों को जोड़ जोड़िए। जितनी जल्दी हम जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे। जिद्द है हमारी जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे जरूर। जो लोग आज तक जुड़े हैं वो हमेशा जीते हैं। धन्यवाद।
साधु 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 बहुत बढ़िया।
साधु साधु साधु
साधु साधु
साधु साधु साधु
साधु
साधु साधु साधु
साधु साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranang gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranang gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranang gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu साधु साधु।